पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब परें और पास में लगे बेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भुलें खरगोन पुलिस ने 5 गांजा तशकरों को गिरफतार कर उनसे 10 किलो गांजा जबते किया है गांजा की कीमत तकरीबन 2 लाख रुपे बताई जा रही है खरगोन पुलिस को मुक्बीर से सुचना मिली थी कि उमरखली रोड पर बाइक से अवेद रूप से गांजा ले जा रहे है पुलिस द्वारा एक टीम का गठन कर गेराबंदी की गई और आरोपियों को धरदबोचा आरोपियों के पास से 10 किलो गांजा जबते किया गया पांच आरोपियों में से 2 आरोपी इंदोर के बताए जा रहे है पुलिस द्वारा आरोपियों से पूछ स्थाच की जा रही है गांजा कहां से लाय जा रहा था और कहां ले जाय जा रहा था एडिशनल स्पे शश्रिकांत कंकने ने बताए कि लंबे समय से अवेद रूप से गांजे की सप्लाई की सुषनाय प्राप्त हो रही थी थाना प्राभारी को सुषना प्राप्त हुई थी कि कुछ बाहर के लोग गांजा खरीदने के लिए खरगोन आये हुए हैं पुलिस द्वारा टीम बना कर अवेद रूप से गांजा ले जा रहा है आरोपियों को धर्दबोचा खरगोन से अजे तिवारी की रिपोर्ट अजे बाहर के लिएक पकड़ा गया और जब तरहास लिए उनके पास से तरवार आट प्रादे़ गांजाए इसके रिमास दबड़ एक लाग साथ जार पर बगगो गया और जिल पाइक जब जब गई पकड़े में अर्वकियों से जितेंद्र और पंकच ये तोनों और पी इंदोर के रहने वाले हैं और एक कपिल नाम के विपिश जो रोग्ड़ का आणा में इंदोर के रहने वाला इसके साथ इनकी मिफटा पूथी प्रशिव राया है कि इनको फर्वन पेकड़ा प्रवार जाँ अर्फटा पता जाँ तो जुचना प्रवार्वार कर एक विद बिदु है लोने इंको परश्टा को पकड़ा और धिरफ्टा जुआ पगड़ा है कि बेचने वाले कुंप रखरीपी तो बीजार जाने प्रेस्वाइए कि अक्सक्राइब की पूरववाना गई कि अब्दूर से नियुकर प्रेस्वाइब कि हमें। सब्सक्राइब कर दोनों की चेम को सब्सक्राइब कि गई है और दस किलो काफी बड़ी मात्राइब किस तरीकी की कारवाई यह पिछले कुस समय से सब्सक्राइब कर दोनों कर दोनों को पकड़ा जिनकी तलासी लेते उनके पास से लगवग आठ किलो गांजा जो कीमती एक लाग साथ हजार का है वो जब्त किया गया उनसे मालूम चला कि दो लड़के उसमें इंदौर के रहने वाले हैं और एक लड़का मेनगाओ धाना शेतर का रहने वाला है जिसने उनकी मित्रता कराई थी उन तीनों को पकड़के जब गुर्फतार किया गया और जब मुस्ताशी गयी तो मालूम चला कि उनके दोरह जो गांजा है वो खरगोन से ही खरीदा गया है उसके पश्चात एक टीम और बनाई गई जिसको संबंदित व्यक्ति को पता करने के लिए भेजा गया जब संबंदित पर टीम खी कि तलास की गई तो उनके कबजे से भी लगवग 2 किलों गांजा जब किया गया उनके नाम शिकारिया और दश्रत हैं एक उसमें बरू ठाना छेत्रा रहने वाला है और एक आरोपी उसमें भगवान पुरा थाना चित कर रहने वाला है इस पिकार से देखा जाए तो दो अलग-अलग मामले लगवग एक आठ किलो का और एक दो किलो का कुल मिलाकर दस किलो गांजा इस कारवाई में जबत किया गया है और इस कारवाई में संपुन पुलिस थाना बहत वाली खरगोन की भूमी का बहुत ही अच्छी रही है इनके सारे अधिकारियों करमचारियों को पुलिस अधिक्षक द्वारा पुरुस्कित करने की गोश्णा की गई है गांजा लगबग देखा जाए तो तीन लाग क्या असपास इसकी कीमत अभी संबंद में पुंस्नाच की जा रही है चुकि यह पूरी चेन पकड़ी गई है खरीदने वालों को भी पकड़ा गया और इसमें बेचने वालों को भी पकड़ा गया अब इस वारे में और पुं इसे स्थानों को भी चिन्वित किया जाएगा जैसे कि कहीं शेहर में केफे के नाम पर संचालन हो रहा है अब भी गांजा कहीं ने कहीं हो सकता है निसंदे रूप से इस परकार की जो सुचनाय आती है उन पर तुरंद कारवाई भी की जाती है और लगातार हम मादक द्रव्यों के रोक्ताम और उनसे बचाओं के लिए अभियान भी चला रहे हैं स्कूल कॉलेज़ों में जागरुपता अभियान भी कर रहे है आने वाले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भुलें